हरिओम दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और हमारे खास कार्यक्रम वास्तु टिप्स में। दर्शकों, इस प्रोग्राम का एकमात्र उद्देश्य आपको वास्तु का ज्ञान देना है, कैसे आप अपने वास्तु को ठीक कर सकते हैं, अपने घर के, दुकान के, ऑफिस के वास्तु को कैसे आप सकारात्मक कर सकते हैं। आज का टॉपिक भी यही है कि नकारात्मकता को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए जिससे आपका घर ठीक हो जाए, आपका ऑफिस, दुकान का वास्तु ठीक हो जाए। काफ़ी बार अगर वास्तु दोष होता है, वास्तु दोष में कुछ भी गड़बड़ होती है तो वहाँ पर नेगेटिव एनर्जी होती है, जिसके चलते नकारात्मकता छाई रखती, छाई रहती है व्यक्ति के दिलो दिमाग में। और जब भी कोई वह कार्य करता है, आरंभ करता है, तो पहले नेगेटिव पक्ष अधिक देखता है। नेगेटिव पक्ष अधिक होने के कारण उसके काम में मन नहीं लगता और संदेह की स्थितियां होती हैं। तो ऐसे में सफलता मिलने के जो चांसेस हैं वह बहुत ही मतलब कम हो जाते हैं। तो अगर आप भी अपने घर का वास्तु ठीक करना चाहते हैं तो ये उपाय आप कर सकते हैं। घर की नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए हमेशा नमक का प्रयोग जरूर करना चाहिए, यानी कि सप्ताह में एक बार या जब भी आपका मन हो, कभी-कभी भी या फिर लगातार भी आप नमक मिले पानी से घर में स्थान जो भी आपका वास्तु जहां का आपने ठीक करना है उसका पोछा लगाना चाहिए। नमक के अंदर नकारात्मक दूर करना की, दूर करने की शक्ति होती है, वह सारी नेगेटिविटी को एब्जॉर्ब कर लेती है। जब आप नमक के पानी का पोछा लगाते हैं, सारी नकारात्मकता उस नमक के पानी में आ जाती है, जिसे आप बाद में फ्लश कर देते हैं तो वह नकारात्मकता दूर चली जाती है। तो चलिए दूसरा उपाय क्या करना है आपने, भाई गोमूत्र का छिड़काव किया जा सकता है। पवित्र नदियों का जल, जिसे हम जैसे गंगा जल कहते हैं, गंगा जल का और गोमूत्र को समान भागों में आपस में मिलाकर अभिजीत मुहूर्त के समय या फिर दोपहर के 12 बजे का समय जो होता है अभिजीत मुहूर्त कहलाता है, उस समय में गायत्री मंत्र का जाप करते हुए अपने घर के अंदर सारी जगह पर छिड़काव करें, या फिर जहां पर आपको वास्तु दोष दिखता है वहां पर तो आपने करना ही करना है। ऐसे में भी आपको नकारात्मक ऊर्जा से मुक्ति मिलेगी और सकारात्मकता का फैलाव आपके वास्तु क्षेत्र में होता हुआ नजर आएगा। किसी समय में, किसी समय क्या आज भी कुछ ऐसे घर हैं जहां पर रंगोली बनाई जाती है। घर के मेन गेट के बाहर वास्तु दोष को दूर करने के लिए रंगोली बनाई जाती है, जिससे कि सकारात्मक ऊर्जा आकर्षित हो सके। आप चाहें तो अपने हाथ से या फिर जो व्यक्ति आपके घर में बनाना जानता है रंगोली, उसे कहें कि रंगोली बनाए। रंगोली जिन घरों में बनती है वहां पर एक सकारात्मक ऊर्जा का माहौल बनना शुरू हो जाता है, सकारात्मक माहौल बनना शुरू हो जाता है और वेल्थ अट्रैक्ट होती है। एक काम आप और भी कर सकते हैं यदि आप चाहें तो।
आप गुग्गल, लोबान, कपूर, देसी घी और चंदन, इन सब चीज़ों का मिश्रण एक आप गोबर के कंडे पर रखकर उसको जलाकर उसकी धुनी भी आप पूरे घर में दे सकते हैं, जिससे नकारात्मक ऊर्जा का शमन होता है। जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है, किसी ने नज़र लगा रखी है या फिर कुछ किया कराया होता है, सारा बाहर निकलना शुरू हो जाता है। ऐसे में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है और आपको अच्छा फील होना शुरू हो जाता है। अब आप अगर चाहते हैं कि नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश ही ना करे तो और सकारात्मक ऊर्जा ही आए, तो उसके लिए आप मांगलिक चिन्हों का प्रयोग अपने जो मेन गेट है, आपका जो घर की एंट्रेंस है, प्रवेश द्वार है, वहां पर कर सकते हैं। गणेश जी का तस्वीर लगाते हैं तो ऐसी तस्वीर लगाएं कि एक गणेश जी का जो स्टिकर है या फिर तस्वीर है जो है घर के बाहर की तरफ देखें और दूसरे जो गणपति जी हैं जो वो घर के अंदर की तरफ देखें। एक वास्तु गणपति भी आते हैं जो दो तरफ से होते हैं, आप वहाँ पर अपने मेन गेट पर लटका सकते हैं, उनको रख सकते हैं। चलिए, यह थे कुछ वास्तु के टिप्स, अगर आप चाहें तो इन्हें अपना सकते हैं। प्रोग्राम कैसा लगा लाइक करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हरिओम हरिओम हरिओम।